विश्म में ऐसे कई स्थान है जो अपनी तरफ पर यटकों को हर दम आकरशित करते हैं लोग ऐसे खूबसूरत स्थानों पर घूमने के लिए उच्चाहित रहते हैं लेकिन इन सब के बीच कुछ ऐसे स्थान भी है जो पहली नजर में अपनी और आकरशित तो कर सकते हैं लेकिन वहाँ जाना खतरे से खाली नहीं है कहीं सक्रिय ज्वाला मुखी है तो कहीं मगर मच्चों और सापों से भरे द्वीत कहीं जहरीले गैसों का साया तो कहीं खोलता हुआ पानी नमस्कार मैं नेहा आप देख रहे हैं हमारा खास कारेकरम सेर सपाटा एडवेंचर की तलाश में लोग क्या क्या नहीं करते लेकिन ऐसे लोगों के लिए सबसे बड़ा काम होता है ऐसी जगा को तलाशना जहां वाकई उन्हें जाकर भरपूर मज़ा आता है ऐसे में कई बार जंगाओं को एक्स्प्लोर करते करते ही इंसान का धहरिये जवाब देने लगता है लेकिन इस वीडियो के जरिये हम आपकी यह मुश्किल कुछ हद तक कम करने की कोशिश करेंगे जी हां आज हम आपको लेकर चलते हैं दुनिया की ऐसी पांच रोमांच और भयानक भरी जंगा की ओर पहला इस्थान है खूनी पोखर यह जापान के सबसे खतरनाक इस्थानों में से एक है इस तलाब में तैरना मना है क्योंकि इसका तापमान 194 फेरे नाइट रहता है तलाब में लोहे और नमक की मातरा काफी होती है और इसका पानी खुनी लाल रंग का होता है पानी की सथा से भाप पास्विक होती रहती है इसलिए यहां इंसानों का जाना मना है यहां के कुछ होटेल्स हैं, बिमारू टोक्यो, नहोगा होटल, होटल गौसरी कैसे पहुंच सकते हैं आप यहां पर यहां का निकटतम हवाई अड़ा, नारिता इंटरनेशनल हवाई अड़ा है दूसरा इस्थान है ओक पेने की दलदल यह जगा जोर्जिया देश में है, यहां हजारों साल से पांस नाम की घास हर जगा पैली हुई है लोगों ने पहले जो मकान और रास्ते बनाए थे, उन्हें इस घास ने ढग दिया है यह एक परभक्षी घास है, यहां जहरीले मच्छर, कीडे मकोडे, जहरीले साप, मेंडक और हजारों मगरमचों का आतंक है यह जीब यहां इंसान के लिए बेहत खतरनाक हैं यहां के कुछ होटल्स हैं, विलापूर्टीना, होटल गेलाती, होटल बर्ण कैसे पहुँच सकते हैं आप यहां, यहां का एरपूर्ट बतूमी एरपूर्ट है, तीसरा इस्थान है माउंट मेरापी बॉलकेनी इंडोनेशिया का यह सब्से सक्रिय ज्वाला मुखी है, और 1548 से यह लगतार सक्रिय है जब इसमें भी स्पोर्ट नहीं होता है, तब भी इसमें बहुत मात्रा में धुआ निकलता रहता है और यह आसमान से दो मील की उचाई तक दिखाई देते हैं यहां के कुछ होटेल्स हैं, गोल्डन फ्लावर होटल, होटल ग्रांट जूरी कैसे पहुँच सकते हैं आप यहां, नागुरह राय इंटरनेस्टर एरपोर्ट, जुन्डा एरपोर्ट, चोथा इस्थान है, रागरी दीप यह जंगा बर्मा देश में हैं, इस द्वीप को गिनीज ओफ वर्ल्ड रिकोर्ट में इस बात के लिए जगा मिली है कि यहां के खतरनाक जानवरों ने लोगों को सबसे अधिक नुकसान पहुचाया है इस दीप में खारे पानी की कई जीले हैं और यह खतरनाक मगर मचों से भरी हुई है यहां के कुछ होटल हैं, होटल बालगी, होटल चैंपियन, कैसे पहुँच सकते हैं आप यहां यांगोर इंटरनेशनल एरपोर्ट और हेहो एरपोर्ट यहां के निकटतन एरपोर्ट है पाँच्वा इस्थान है स्नेक आइलेंड, यह जगा प्राजील देश में है इसे गोल्डन लोस हेंट सर्प की प्राजीती का घर कहा जाता है यहां पर इन सर्पों की संख्या इतनी अधिक होती है कि हर एक वर्ग मिटर में पाँच साप रहते हैं यानि कि आपके सिंगल बैट जितनी जगह में 10 साप और डबल बैट जितनी जगह में 20 साप रहते हैं इस साप की गिंती विशु के सबसे जहरीले सापों में होती है इसका अंदाजा आप इस बाद से ही लगा सकते हैं इस साप के काटने से आदमी 10 से 15 मिनट के अंदर मर जाता है पूरे ब्राजिल में सापों के काटने से होने वाली मोतों में से 90 परतिशत मोतों के लिए यही साप जिम्मेदार है वर्तमान ने प्राजिल की नेवी ने लोगों के यहां घूमने पर प्रतिबंद लगा दिया है यहां के कुछ होटल्स हैं होटल 10, पालमास, क्रानाडा होटल कैसे पहुंच सकते हैं आप यहां इंटरनेशनल एरपोर्ट और ब्रासीलिया पिंटु मार्टिस एरपोर्ट यहां के निकटतम एरपोर्ट है आज की इस रिपोर्ट में इतना ही अब मिलूंगी आप से अगली सैस अपाटे की रिपोर्ट में तब तक के लिए बने रहे हमारे चैनल मीडिया दर्बार के साथ धन्यवाद